तुमने तो कमाल ही कर दिया सर्पन्च जी का स्वागत है इसके क्या ज़र रही है तुम जो पदारी हो सर्पन्च वारों के लिए हूँ परिवार के लिए नहीं देख रही हो नेताओं से दो कदम आगी है देख रही है वेल्कम वेल्क उस दिन मंदिर में दुश्मनी पर लेक्चर दिया था आज ये घर पर आगी ये लड़की नहीं आफ़त है ये सला उस दिन धपड को याद करके शराप पिये जा रहा था और आज तारीफों के पूल बांद रहा है अगर नागलक्ष में गुरू है तो हमारा भाई गुरू आगे क्या होगा सॉरी दरसल थैंक्स कहना था थैंक्स किसलिए उस दिन पापा की हेल्प की थी ना उसके लिए थैंक्यू समझा नहीं कुछ याद है ना उस दिन अंकल की तरफ से गुंडों की धुलाई की थी इसलिए आज बिल्ली बन के आई नागलक्ष में अंदर आओ बंगाराज में अंदर जाओ ना इतना प्यार यह पट्टे की नहीं ना पट्टे नहीं दूंगा चल्ट हाँ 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 कि स्टाइचु क्यों गया शॉक लगा क्या शॉक तो उससे लेगा हाँ हाँ अच्छा हुआ दूनों थड़ा करीब आने लगे हैं टाइम बेस्ट मत करो इतनी हिंट दिराओ लेकिन समझ नहीं रही है मुद्य प्याताओ ज्यान से सुनो लड़कियों को जहसा देना उसके बाय हाथ का खेल है क्रीस पे वो एक दूर नहीं लेता सीधा चौका बहुत बड़ा खिलाडी है तुमें न कमरे में ले जाके दरवाजे की कुटी बंकर देगा उसके बाद क्या करेगा तुम तो जानती है अगर टेड़ी हरकत की तो लेड़ी सिंग हम बन जाओंगी एक पंजा मारा ना सारी आशिके बोल जाएगा यह जो श्टना मत होने दिना अल दे बेस्ट मेरा आशिरवार लोगी अच्छे रहने तो इतना भी बुड़ा नहीं हूँ अगर क्या हो रहा है तो जैदि भावती शक्त प्रभावितुम कर दो कि अधि क्या है नागालक्षमि कहां है हमारा बेजू बावरा हो गया है क्या अदा है इसके नाग लक्ष्मी तु मेरे घर की लक्ष्मी बनेगी हाई बंगा राजू हाई कावी अच्छी लग रही हो तु तांकिन तुम भी इतनी अच्छी देख सकती हो सच में थांक सके आज फ्री हो क्या तुम इनके बास क्या काम है ये तो फ्री है तेरी तुम ने ने मुझे बहुत काम है मैं चलता हूँ बाई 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 कि यहां सब फोन में लगे पड़े हो इधर आओ क्या बात है दीदी मेरे साथ गेम खिलना चाहोगे कौन सी जेम दीदी लुका छुपी चोर पुलिस लुका छुपी और चोर पुलिस मतलब मैं पकड़ूं वो छुपे वो पकड़े मैं छुपूं और प्यारे अभैन नग्लक्षमी और चुपी और चुपी और पुलिस लुका छुपी और चुपी यह तुम्हें बच्बन में बहुत खेलता था धें गहना हो यहीं चिपकार आएगा हेरो तो फेर तुम भी आमकर साथ केलो हमारे साथ तो नहीं कहलतेν लुकाच पियो और जोर पुलीस वाला गेम, मेरा फीवरिट है तुम्हें गेम खेलनी है या इन पर लाइन मारनी है यह तीन आउट हो गे और तुम भी आउट हो गे, यह सब को आउट कर देगा वान तुम आउट जलो तुम आउट वाल लाल गोपान, हाथ में हाथ डाल दिया हाँ, हम दो ही बचे है सब यहाँ आजाओ जल्दी आजाओ, आजाओ, आजाओ यहाँ क्या हो और रे तुमने कैसे किया था अंसे और मैंने, तू डाइन की सपर आया रे बगा, रे बंगा रे चुछ डाइन इस पर आया उगेंज कर रहे हूँ गलती से मिस्टेक हो गई आजा आजा बच्चा फुल फोकस है तुम उदर फोकस करऊ लात, हाँ, तुम कांटिनू करो अकड बकड बंबे बो, असीनब बे पूरे सौ। रोशन! जाओ रोशन, छुप जाओ! ये पूरा मैदान क्लियर कर रहा है। फेर अपनी फिल्डिंग लगाएगा। अकड बकड बंबे बो, असीनब बे पूरे सौ। बंगा राजू! बंगराजु चुप रहा है, बंगराजु चुप रहा है अकड़कर बंबेबो, असीनब्बे पूरे सौ नागलक्षमी नागलक्षमी जाओ चुपो वन तू, तू, त्री, पॉर, पाजिक्षाइड नाइट आड़ाड़ाड़ागा याँ, अच तो हमये फिल्म तेखने को मिलेंगी अच यह और भाएगा मुझे लाएगा मुझे नागलक्षमी वाह ने, इस तरह यहाँ यहाँ जाओ, प्रॉप जाओ, मेरे पाज़, यहाँ पर आपकश अगाँप पाँप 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 मुझे देखने दो नाइटी एट नाइटी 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 नाइन हंड्रेट रडियोर नाट येर आइकम छुपो देखना कहीं बाहर तो नहीं है जाहो देखो ना अरे यही पर है आ रहा है क्या यही आ रहा है दिख रहा है क्या तुम्हें आप बाहर ही है तुम्हाद रहा हूँ रभीया उट तुमने कहा बाहर है मोटू बड़ा तेज है ओ ओके उस सरफ चिपके हूँ जाओ मोटू की तुम्हाद आउच आँसे क्या का रहे हो रिंग को देख रहा है वहाँ जाके देखो आ रहा है क्या ठीक रहा है आइटिया उट बंगा राजू यहां बहुत जगा है यहां कर छुप जाओ जगा कहा है दोनों के लिए काफे जगा है आजाओ छुप जाएंगे नहीं ढूल पाएगा कहीं नी अतुना डग्मकाचा है अरे डग्मकाने दे मामा लोपकले बंगाराजू यहला वाया पखले दा अकर अम्मा रामाट अंतस एपो बुट्टु कांगुलामदूरम लोग जई पिड़ते रियाक्स्ट नादे के उंटली यूजवा पत्चम जूजवा गांगा राजू रमाटे रावे यहला वाया वोग अम्माय आटुवाइपो तिरिगी अन्द मेरा नणुम्मू जोपेंची रा रा आंटूंटे अथ अधे अधे इदू यह मालो चेंजगो यहलो गुम्में अधे भी द्रवासे की कुंडी लागाते यहस आट कमरे में लेजाकर कि दरवासे की कुंडी बंद असके बाद 4 ली तुम तू जानती ही अः impressed इंदर से दर्वासा बंद करती है नियत मेंगी खूट ई इसकी कोशिश तो करके देखे नाग लक्षमी क्या है पता चलेगा मियाँ क्या करे हो चपल काईगा पहले कमर में हाथ डालेगा फिर चिम्टी काटेगा फिर नाग लक्षमी का गुस्सा जॉला मुखी की तरह फटेगा उसके बाद ये प्यारी बात है ये गहरा प्यार शादी के सपने बच्चे वच्चे सब खतम हो जाएगा सपने की ये कराए पर पानी धिर जाएगा दबोच ले दबोच ले आने दो उसे शुक्र है ये सबक हुमर भर याद रखेगा नाक लक्ष्मी इस करके अतिती हो तुम और पता है नातिती देवो भवा मेरी महमान ये केम हार जाए उससे पहले मैं खुद ये केम हार जाओंगा खुद को ही मैं आउट करतूंगा ठीक है ना अब मैं बाहर जा रहा हूँ अच्छा लडगा है आज तक इसके बारे में इतना गलत क्यों सोचा बच्चों के साथ खेलता है भोला और मासूम इस पर तो प्यार आ रहा है मुझे जोला मुखी तो दूर पॉंब भी नहीं पूटा जिसने भी इस धर्ती पे जन्म लिया उसी अपने कर्मों का हिसाब इसी संसार में पूरा करना पड़ता है बंगार राजु की आत्मा धर्ती पर आकर अपने अधूरे छोड़े गए कामों को पूरा करने के बाद आज फिर यम लोग जाने वाली है और बताओ हमारे यम बॉस कैसे है तुमोंने कैसे जानते हो अरे अपने जीनी है यहाँ पहला चकर थोड़ी है पहले भी आ चुका हूँ मैं दो दो बार वो कैसे अरे लंबी कहानी है भई अरे ये कहा लिया है नर्ग जैसा तो नहीं दिख रहा ये स्वर्ग लोग है यम राज के ओर्डर्स है कि तुम्हें नर्ग लोग से स्वर्ग लोग में शिफ्ट किया जाए मतलब अरे दर्शन होंगे सही कहा ना? सही कहा फिर तो जीवन सफल हो गया चलो जी धन्यवाद सवर्ग लोग में तो जाए कर दो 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 अपम्हेज़ीं और दो, आप जबा, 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 जबा! क्वार ए पू्रियर कस्वार राष्ण average थे प्मारियर के ख梅क़ के दिध क्वारे के खईलम hypothetical के खुझ pengवार करे खिल कि अब से разв ईक में अन्या में हो कि पर दुईusu सेखिए ला र जे आपे बंदा बंदा है आप्तु कि अप्तु पार्या जान और्याृ नान टुरू जन्जा नान घंका। जित्सिए नान जाइ प्तवा कि बार्या, जान खुड़ प्तविशना, दित्सिंधर अमुपिछन, तोbol सकत गोसित्सिय है आज विश्णु जी कुछ विचलित दिख रहे थे काली शक्तियों के कारण उन्हें रोकना ही होगा हमें शिवजी उन्हें दंड स्वरूप अपने तीसरे नेतर से भस्म कर देंगे स्वामी कुछ अशुब होने वाला है क्या अशुब होने वाला है एक समस्या ने जन्म लिया है इस समस्या का कोई समाधान है समाधान ने भी जन्म ले लिया है क्या समस्या और समाधान में कोई रिष्टा होगा क्यों नहीं जन्म और मृत्यू उत्पत्ति और विनाश ये सब विष्णुजी की लीला है ये बंगार राजु का बेटा रामू है और ये उनकी पत्नी सत्य भावा सम बहुत खुश थे पर तभी ये खुशी दुख में बदल गई रामू की पत्नी सीता का देहान धो गया उस मासोम बच्चे को रामू और उसकी मा सत्य भावा ने नाम दिया उसी दोरान उसके पडोसी रमेश के घर में एक बेटी ने जन्म लिया जिसका नाम रखा नाग लक्षमी बहुत शुब नक्षत्र में जन्म लिया है दोनों ने आगर इन दोनों का विवा हुआ तो साक्षाष शेव और पारवती जितना पवित्र और सुखी रिष्टा होगा इन दोनों का यह बात है हाँ बिलकुल रमीश बंगा राजो और नाग लक्षम की जोड़ी शेव पारवती की जोड़ी होगी दोनों की शादी करवा दे अरे अभी अभी तो नामकरन संसकार हुआ है रुख जौपंडेत विवा की सला तो देदी पर विपत्ती के बारे में नहीं बताया उनमें साप और नेवले जैसी शत्रता होगी उन्हें अगाह करो कुंडली में ऐसा नहीं है सुआमी कुंडली मनुष्य बनाता है और भाग की विधाता लिखता है अंगारों पर चलना होगा उन्हें सुनो मा रामू अब मेरा मन नहीं लगता है आपर बस अपने काम में विजी रहूं यही अच्छा है मिरे लिए सोच रहा हूँ यूएस चला जाओ वही चौप करना मिरे लिए सही होगा जब भी वक्त मिला करेगा आजाया करूँगा समद सकती हूँ तुमका हो तो तुमारी दूसरी शादी करवा देती हूँ बेटा सीता की यादों के साहरे ही जी लोंगा मा रही इस बच्चे को पालने की बात तो आप है ना दुबारा इस टॉपिक को मत निकालिएगा सत्य भामा ने माँ और बाप दोनों का फर्स निभाया बड़े भारी मन से उसे स्कूल में दाखिला दिलवाया इतने अच्छे दिन पर यह आसूँ इतना निसी जान पर स्कूल की बढ़ाई का इतना बोच बढ़ाई बोच लगती है वो देखो फुदक फुदक कर मेरी बेटी कैसे जा रही है वो लड़की है हालात से समझाता कर लेगी आओ बटा वह लड़कों के बीच बेच बेचा यहार मुझे देदो जाओ जाकर बेचा बेचा बेटा जाओ अरे वाह पूरा अपने दादा जी पे गया है अरे आदी बंगार राजु ने इसी स्कूल में अडमिशन लिया है उसका खयार रखना बेटा बंगार राजु का जर्म दिन उसकी दादी उत्सव की तरहे बनाती थी पूरे गाओं को भोजन करवा कर मंगार राजु और नाग लक्ष्मी की दोस्ती शुरू होने से पहले ही ये सुनकर चोटी सी नाग लक्ष्मी को एक दमाकेदार आइडिया सूझा ये सब क्या है नाग लक्ष्मी? दूद, मक्षन, बदाम, पिस्ताक, किश्मिश, फल और सबजिया भी है मास्टर जी, आज क्लास मोनिटर को फाइनल सिलेक्शन है ना? हाँ बेटर ठीक है मास्टर जी तो इस साल की क्लास मोनिटर सबसे होनहार स्टूडन्ट हमारे सरपंच की बेटी नाग लक्ष्मी चुनी जाती है नाग लक्ष्मी क्लास लीडर ठीक यू मास्टर जी ठीक यू, ठीक यू ए बंगार राजू, लड़कियों के बीच के बैठे हो तुम, वहाँ बैठो मुझे बताने वाली तू को ने? मैं क्लास ही मरीडर हूँ बंगार राजू और नाग लक्ष्मी रोज लड़ाई करते उन दोनों को रवेश और सत्यभावा भी शांत नहीं कर पाते थे खाम इनके शादी करवाना चाहते हैं, ऐसे तो पहले दिन ही तलाक हो जाएगा सत्यभावा ने वो देख लिया जो उसे नहीं देखना चाहिए था बंगा राजू बंगा राजू बाबू तबला, बजावना हार्मोनियम बंगा राजु सर, डान्टा कुटडडणा ये कौनसी ताल है? अरे मेरा बांगुलू, कितने सालों से संगीच सीख? ये ताल नहीं, खेल है आजाओ, अब सराओ रूफ सुन्दरियों, शुरू करे कबड़ी अति उत्तम हार गया, अरे छोड़ो मुझे अज इतने जल्डी हार मान गया मेरे गले का हार जो आ गई सत्या, तुम और यहाँ, इतनी जल्डी राम नाम सत्य हो गया मेरे मौत से दुखी हो या मेरे यहाँ आने से क्या चल रहा है ये, इतनी सारी लड़कियों के साथ गुल्चर उड़ा रहे हो गलत समझ रही है माते, ये कबड़ी खेल रहे है सौर्ग में सभी की दभी इच्छाय पूरी होती है इनकी ये है नारा जी अपना मुखमंडल बंद रखिए तो ये है तुम्हारी इच्छाय पस्किया वेटा तू तुम्हें साडियां बहुत पसंद है न वहाँ नीचे दुकान पर जाकर खरीदनी पड़ती थी तुमको यहाँ सोचने पर ही मिल जाती है बेल्कुल सही बात को गुमाओ मत ये सब कौन है अरे ये तो रमवा उरोशी मेन का है ना अरे इनसे मिलो सत्यमा मेरी इकलोती धरम की पत्मी नमस्ते लीदी हमारे स्वर्गलोप में आपका स्वागत है कल तक ये प्रेम के सागर में गोते लगा रही थी अब ये बैट कर निहारेंगी सुबा हो या शाम, दिन हो या रात ये बस आपकी सुन्दरता के रांग गाते रहते हैं दीदी और एक बार दीदी कहा तो तेरे जबान खीच लूगी अरे सुनिये जी यहाँ इनके साथ मिलकर मुझ पर ही हस रहे हो मुझे भूल गए न हाँ मौज मस्टी का असली मज़ा तो तुमारे साथ है मेरी क्या होता है पतलब हरी बरी थोड़ी खिली खिली मेरे जीवन की हरयादी है मेरी जाने मत नाम सुनते ही शर्मा जाती है शर्मा तो नहीं रही बलके गुस्से में टमाटर जैसे लालम-लाल हो रही है अच्छा ऐसा है क्या गुस्सा फुर्र किये देते हैं अरे गाल तो शर्म से लाल है गुस्से से नहीं गौर से देखो इश्क और मुझ चिपाये नहीं चुपते जुबान से ना सही लेकिन नशीली आखे सब बयान कर रही है प्यार सलक रहा है यह हया यह तबस्म किसी की भी जान लेने के लिए बहुत है मैं ना जाने मत अरे इस गूल दशी हुसन के आगे तो इंदर लोग की सारी अपसराएं भी पानी बरती है तुम भी ना एक नुमबर के फरे भी हो मुझे किस तरह से मनाना ही अच्छी तरह से जानते हो आजा अब ये बताओ नीचे सब के क्या हाल है अपना बेटा रामू उसे एक बेटा हुआ है अपने जोकर ने बेटा बैदा गिया सरूर वो भी जोकर ही होगा काश होता वो तो आप पर ही गया है अब इस अपने रंग दिखना शरू कर दिया है उसने उसकी हरकते देखकर ही यहां पहुँची हूँ शेर का फोता शेर ही होगा मेरे मुझे हो कियान रख ली उसे देखना है मुझे का है वो यह भी आपकी दभी इच्छा होगी आपके नक्षे कदम पर चल रहा है अरे तो उसमें बुराई क्या है प्रभू उसे सुधार ना होगा पहले उसे देख तो नूँ चलो चलो वो रहा वो रहा देखा बिलकुल मुझे पर गया है करे मेरा का नहीं है कुछ दे पहले कि मैं यहां पहुचे हूँ इतनी जाड़ी बड़ा कैसे हो गया यहां का एक मिनट वहां का एक साल है अब मुझे मेरे पोते को देखने दो और बंगा राजू बंगा राजू फूलो की सजावट कैसी लगी पहला कॉंट्राक्ट है सही है यार चल सारे फूलों को सोने के भाव में बेचा इस नहीं आउट अरे क्या हुआ अरे ममा मा मुझे दिखा क्या हुआ तुम ठीक तो हो ना मोचा गए अब इतनी सुंदर हो तो नजर तो लगेगी न दादी से कहकर काला ठीका लगवा लो कह दूँगी वैसे ये काम मैं भी कर सकता हूँ कैसे क्यूँ बंगार राजू गाउं के सारी लड़कियों को ऐसे फसाते हो अरे इसे फसाना नहीं क्या थे तो फिर अगर लड़की ना चाहे तो लड़का उसे फसा ही नहीं सकता अहां लड़का पसंद आ गया तो वो पटा लेगी फसाना तो बहुत जूटी सोच है पटाना अलग बात है अब तुम्हें देखो न ओव स्मार्ट चलो एक शर्ट लगाते हैं मैं रसी कीचूंगी तुम मटका फोड़ना अगर तुम मटका फोड़ पाए तो पट जाओंगी अगर पटना चाहती हो तो फिर चलो लड़कियों की गेम डेंजरस होती है मरवाएंगी पूजा की तैयारी करते हैं चलो आजा आजा रूप क्यों गए नहीं फोड़ सकते मैं नहीं फोड़ूंगा मटका वो फोड़ी की नहीं हम देखते हैं अच्छा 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 पूरा किशन कनया निगला जरूर मेरा नाम रौशन करण दियर पेरेंट्स, आज ये मीटिंग हमारी लड़कियों के सिलसिले में है हम सबका एक ही दुश्मन है, बंगार राजु जब वो छुटियों में गाव आता है, मेरे प्राण सूख जाते हैं अब वो हमेशा के लिए राट आया है पेटी को घट पर बंद करके रखना होगा या हमें गाव छोड़ना होगा हमें हमारी बच्चियों पर नजर रखनी पड़ती है अरे शादी में जाएं, या मार्केट में जाएं, या मंदर में जाएं, या स्कूल में जाएं यही फिकर लगी रहती है कि मदू मख्या कहीं शहिद के पास तो नहीं चली गई पास करने से कोई फाइदा नहीं, चल कर बंगार राजू के मामा से शिकायद करते हैं आज चलो तुरे उदर देखो, लाड साब लड़किया गुमागर घर आ रहे है बाबा, तुम्हें देखकर सिर्फ अकर से उंचा हो रहा है ऐसा क्या हुआ गाउं की सारी लड़कियों के माबाब पूरे शहर में माइक लेकर तुम्हारी जाजेकार कर रहे है बस क्या मामा, इतनी छोटी बात पर खुश हो गए मैं खुश देखता हूँ तुमसे नहीं होगा बंगा राजू, मजनू बनके लेलाओं को घुमाने में बहुत मजा आता है तुमें देखके उनके माबाब का हाटबीट बढ़ जाता है तो इनने डॉक्टर के पास लेजाओ जरा गहराई से सुचो, तुम्हारी शादी की उम्र हो गई है मेरी बेहन की बेटी से कर दो नहीं मानी, बिलकुल नहीं दूर दूर तक शादी का कोई इरादा नहीं और मेरी शादी से किसको खुशी मिलने वाली है बोगी मामा, आप ही बताइए हम सभी को मेरी शादी से सबसे ज़ादा खुशी होती दादी को अब दादी नहीं रही तो शादी करने का प्लान कैंसर ऐसा नहीं बोलते है बंगा राजू, इन सब को छोड़ो चलो आओ, खाने का वक्त हो गया है खाना खाया है? यह मेरा भी बेटा है आज मैं खाना खिलाऊंगी तो मेरे साल चलो आज तुम्हारे लिए तुम्हारी मन पसंद चीज़े बनाई है फिश करी और राइस, इडली के साथ साबा नारियल की चट्मी, आमरस और डई बड़े भी है जब हमारी पसंद की लड़की से शादी करेगा वो अपनी बीवी की मुठी में रहेगा और सारी प्रॉपर्टी हमारी मुठी में अपने पोते के लिए बहुत बुरा लग रहा है मुझे उसके लिए अच्छी लड़की ढूंडेंगे माना तुमारी आँखों का तारा है लेकिन तुमारा ये काना जो है ना गाओं की हर गोपी को गुमा रहा है उसके शादी नहीं हुई तो जान ले लूँगी ऐसी बात नहीं है मुझ जैसे रोमयो को तुम जैसी जूलियट मिल गई तो उसे भी मिल जाएगी जिन्दाबाद जिन्दाबाद नाग लक्ष्मी जिन्दाबाद हमारा सर्पंच चैसा हेसा हो नाग लक्ष्मी जिन्दाबाद सही है फोड़े लेफ अफसाइड प्रोफाइल। रहां या विनबास इनप pad और अब सरपंच मैं हूँ इस बार चुनाओ होने वाला है जिसमें सरपंच कहा कि सरपंच बनेगि और कोन बनेगा मुझसे जदा पढ़ी लेट कि और कहा हमें लेगी इतना तेज दिमाग है क्या किसी के पास बिल्कुल ने इसका देने का, इन लोगोंने, इनका मतमानो, ए, क्या गले सलग सिखाया है, इसका नाम तो गिनीज बुक में भी है, ऐसा क्या, और क्या पापा, अरे ओ, नागलक्ष्मी, यह कहा से आटप का, जोर का जटका देगा, यहां क्यों आया है बंगाराजू, ऐसी होपलिस, ब्रीन ओ, एक्सपूस वगिरहां, यहां पर यह पिए यखे लिए में जाके करना, इसा इक्सपूस मतलब एक्सपीरियेंस, इतना भी नेवादान पढ़ो, जोज़ाल, काला कांधिका, इस् वोँवान्धियम पुस्तिवर्धानम, पुर्वारू कभी भंधनान पृत्यार अर्म क कर दो यह दोनों सुधरेंगे नहीं तुछ पता निया मैं कितनी बड़ी प्रचार करूंगी समस्याइं इंस्टरग्राम पे सुल जाओंगी अपने अच्छे काम फेस्बुक पे अप्लोड करूंगी फिर गाईबेस के गूगल पे चलाएगी इसे चैलेंज मत कर किसी और लड़की से चुनाव लड़ा देगा ये अच्छा इसे समझाना क्या बोली यह क्यातर रहेगा बोल बूल क्या बूल रही बात सो हर पांच साल में एलेक्शन होते हैं इलेक्शन में कई लोग खड़े होते हैं कभी-कभी लड़ाई भी हो जाती है पर उसका क्या फाइदा नागलक्षमी तो अपनी ही है चल चल अगर कभी कोई समस्या आती भी है तो अंकल हेल्प कर देंगा सही कहा मेरी बात मान ले ये सही बात तो कर रहे हैं वंगार राजू इसी में गाउं की भलाई है हां ठीक है आदी ने कहा इसलिए मान रहा हूं है सुनले मुझे नेता किरी दिखाई ने तो तेरा सिड़ फोड़ दो बोल रहा हूं है कुटे बिली जैसे जगड़ते रहते हैं दोनों जानी दुश्मन एक दुश्रे के ये शादी होने से रही चलो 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 ऐसा क्यों कह रहे हैं अरे चलो इस रिस्चे को भूल जाओ इसमें वक्त लगेगा साब रेत में ये पत्थर मेले माइनिंग ऑफिसर को बुला इसे चेक करवा रहा है सर जैसा आप लोग सोच रहे हैं ये कोई मामूली पत्थर नहीं है ये बेश कीमती नगीने हैं इसी वक्त अर्केलोजिकल डिवार्टमेंट को इंफॉर्म करना होगा उन्हें फोन करता हूँ अलो सर अन्बिलीवेबल सर हाँ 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 ह бол कि अच्छा ने अच्छा आधी इतनी सुबा सुबा पूजा पाठ कर रहा है नया ट्राक्टर करीदा है उसे की पूजा कर रहा हूँ अच्छा है क्यों बाई लोन भगवान ने दी है क्या तू नहीं सुद्रेगा आज मंदिर में कैसे आया बगवान पर विश्वास करने लग गया क्या मजाग कर रहा गया पत्ते खिलने जा रहा था गेम में हमेशे एक जोकर की जरूरत पड़ती है न तो रामबबु कुले ने अब मंदिर आही गया तो जाके दर्शन भी कर ले नहीं रहने दे भाई तुझे तो पता है न अपना तो बच्पन से इस से 36 कहा आगड़ा रहा है पहले मा को मुझ से छीन लिया फिर दादी का नंबर लगा लिया पापा को दूर यह से भेज दिया अब मैं किसी और को दू करना नहीं चाहता है इस लाइफ में इसके सामने सर जुकाने का दूर दूर तक कोई चांस नहीं समझ गया यह सदाशिव शंबु शंकरा अप है तो ना यह तेरा शंकरा नित्यकर रहानंदी खोके धुन में तेरी दास यह तेरा शंकरा वावावावा स्वामी जी क्या यह रमेश अंकल इतने उदास क्यों लग रहा है अजा क्या अंकल सब ठीक है ना हाँ सब ठीक है कुछ नहीं हुआ आज उनका बहुत अप्मान हो है बाबू मेरे कारण मेरे दो एकड़ समीन है जिससे गिर्वी लखकर मैंने उधार लिया जिससे चुका नहीं पाये तो जमीन हडप ली रमेश जी मेरी और से सुलाह करवाने गये तो उनका भी अप्मान किया उस गुड़े ने कहा कि समीन च सबक सिखाएगा अच्छा उने सबक सिखाने के लिए आपके भगवान वहां जाने वाले हैं चलिए कहा रहते हैं बताइए चल मैं दिखाता हूं मुझे माफ कर भाई इनकी ट्रू कॉपी है तू वहां प्रॉबलम मैं सुल जाओंगा और क्रेडिट तेरा भगवान ले जा सब्सक्राइब कर देखाता है तुम लोग यह बच्चों की तरह रमी खेल रहे हो बड़ी मुश्किल से जोकर मिला है शाहिद इस बर में गेम जिच जाओं तेरी शकल जोकर जैसी है तो जोकर तेरे पास ही आएगा ना फिर से पत्ते बाट एधर शान पत्ति नहीं दिखान इस खेल का बाद्शाय हुमें है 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 यह सब क्या चल रहा है पता नहीं भाई यह खेलने के जिद कर रहा है कोई ताश का दिवाना है ताश खेलने के वास्ते इतना मारा मारी हाँ तो यह चक्कर है ओफर याद आया या तो उसकी बेटी दिरा के तुझसे बात करें या कोई मर्द आके तुझे समक सिखा यही ओफर था ना तो ले मैं आ गया है फोड़ दो साले को यह साला तो मायर फिलाड निकला भाही लोग सारी बोल क्या रे ताओ में तो तुने कॉलर पकड़ा था माफिय भाद पकड़ के मांगेगा क्या चल पैर पकड़ चलो जो हुआ सो हुआ आप घर चलो अपनी अधर महनत और निरंतर प्रयासों से हमारी नागलक्षमी आज सरपंच बन गई है अधर नागलक्षमी बंगा राजू यह कुछ जादा नहीं हो गया ज्यादा नहीं महाज्यादा ऐसे खिलाएं इस यूग कि महाननेता हमारी नागलक्षमी जी आप स्टेज पर आई और दो शब्द कहीं तालिया तालिया नागलक्षमी जी आपको स्वागत आप अधर ने बुलाएं इस लिए पड़ा है अधर और रित वाद हो गया गवार कहीं के तालिया मत बजाई आप मैं सरपंच बन गई हूं बहुत बड़ी हस्ते बन चुकी हूं पर मुझे बिल्कुल घमन नहीं है ये ड्रेस देख रहे हो फुरपाट से खरीदा ना मैं सबसे एक स्टूडेंट हूं अच्छा आपके सरपंच तो हूं ही पर स्टूडेंट भी हूं यह याद दिलाती रहोंगी इस प्रेस से वाँ यह है मेरी सिंपलिसिटी विंपलिसिटी कुछ नहीं पब्लिसिटी है सही पकड़े हो हैड मास्टर जी अब आपकी बार मतलब यह भी लक्षमी ओ लक्षमी ओ आपल लक्षमी नहीं महालक्षमी है हमारी सरपंच इंसान नहीं एक देवी है माबरे बापٌ ररि गॉश्यकरे को जपन है यह मैंने नहीं उसने लिखा इसके लिए उसने मुझे दूद मक्खन पर दोब schlecht कर्यों किसमिस पिस्ते के पंकेट दिये ह producer इस गाओं का उखरता सितारा है हमारी प्यारी नाग लक्ष्मिश मेरी मासूम बेटी पदमा दो गणें से लापता है कोई धून के लाओ उसे अरे यहीं कहीं होगी शांत रहिए अरे यह बंगार राज्यों भी सीट पर नहीं है मैं तो बर्बाद हो गया ऐकर बकर भंबे वो सी न पुरे सब्सें निकल बांब कर सोऊने में में और द। जोड निकलके बगावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावाव बॉप द्वार केज़ुकाओं वैं यह खेर पॉप दॉप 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 पॉप दॉप जूप दॉप दॉप पॉप जूप लुप ना मानने उड़े दोर की पोते, पारूव पोतन निभंगा रहूं। तो रखड़े गाउवाले पाउस आ रहे हैं। नहीं पकड़ा जाएगा। चूर को पकड़ो, चूर को.. मेरे पापा, अब तो ये सवरूर पकड़ा जाएगा। नहीं पकड़ा जाएगा मेरी चूर्बुल। अरे मेरे पापा सारे गाउवालों को लेकर आएगा। चूर की चुपा दो। जल्दी अंदर जाओ, जाओ। चीक है। वह पकड़ा नहीं जाएगा, ये तुम कैसे जानते है। अरे कईयों को मैंने भी तो चुपाया है। वह भी शरम। मतलब चुपाते देखा है। बस एक का मिल जाए। बंगा राजू। बस एक रानी मिल जाए। भूल जाए। ए सुनाई नहीं देता। हां। क्या है। सुबा राओ की बेटी तुम्हारे साथ आए थी ना। कहा है वो। कहा है वो। मुझे नहीं पता। ए। आकात में रहे तू। वरना तुझे सरपंच का पावर दिखाना पड़ेगा। या तो उसे ढून निकाल या आपने मूह का शटर बंद राख। यह फेस्बूक और ट्वीटर वाले चोच लेना मेरे समने मत आजमा। चल निकाल। सरपंच की इंसल्ट। वह भी मूप है। कितना बेशरम है। इंसल्ट की। आहां की। तुझे तो सबक सिखाना ही पड़ेगा। चल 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 अपना काम कर चल। अभी ढूर निकालती हूं। अजया काम पे। कहां चुपाया है उससे। मेरा पैक। कुछ कहा। देखना किसी जाड़वे तो नहीं लटके न। चल पाग। चलो आग में थोड़ा आग ही डालता है। ए नागलक्ष्मी। मिल गई क्या वो। अरे यह हमारी सर्पंच मैडम है। जरा नागलक्ष्मी देवी है महान है शक्तिमान। नागलक्ष्मी जिन्दाबाद जिन्दाबाद। ए बंगाराजू। अज कई ये दिन तो अच्छी तरह याद रखना। इन सब के सामने सर्पंच आजे शबत लेती है। शबत होगी। याद रखना बंगाराजू। भरे बाजार में तेरा जिलूस निकालू। का होगा। नहीं तो पीडियों से मिल रहा ये गौरव ये मान सम्मान। ये सर्पंच का ओदा, इससे रेजाइन कर दूगी। अब और नहीं, ये सर्पंच नाग लक्ष्मी किसी का जुल नहीं सहेगी। हाई बड़ी शपरत लेने वाली, चल लेगल। और गया। सत्यमा। किसमत हर बार तो उसका साथ नहीं देगी ना। एक ही इलाज है, अच्छी सी लड़की देखकर उसकी शादी करा दो। अमेशा के लिए इस परिशानी से चुटकारा मिल जाएगा। लेकिन तुमारे पोते को अच्छी लड़की देगा। कोई और लड़की नहीं चाहिए। उन दोनों की शिव पारवती की जोड़ी है। पंडी जी ने कहा था शादी हो गई तो साथ जन्मों तक साथ रहेंगे। नामकरण के दिनी मैंने नागलक्षमी का हाथ मांग लिया था। अगर मैं इतनी जल्दी यहां नहीं आती तो खुद रमेश के घर जाती और उससे कहती रमेश। हाँ अंटी। कुछ कहा आपने। लगता है सपने में मारी बास सुन रहा है। क्या हुआ रमेश। मैंने सब सुन लिया है। मैं सपने में हूँ। कॉफी टी कुछ लेंगी क्या। क्या बात है कंजू उसने कॉफी टी के लिए बूचा। जिंदा थे तो एक लास पानी तक नहीं पिलाया। अच्छा सुनो रमेश। अपनी बेटी की शादी मेरे पोते से करवा दोना। अरे आपके लिए तो मेरी जान भी हाजिर है। पर क्या है अंटी। अहां बोलो। अपने दादा की टू जेरोक्स निकला है वो। अबे चपाड़ गंजू, मुझे इस मामले में क्यों घजिट रहा है। पास ही बैठे थे प्लीज, बुरा मत मानना। तेरी तो। इनकी बाद भी ध्यान मत दे। अच्छा रमीश, सुनना, अपनी बेटी का हाथ मेरे पोते के हाथ में दे दे। आपको पता नहीं। बचपन से आज तक दोनों लड़ते आये हैं। एक छट के नीचे रहे तो कुम्फू, कराटे, जुडो, बॉक्सिंग हर दिन होगा। फिर भी बेटी ने अपनी राय बदली, तो मुझे कोई आपती नहीं। किसी दिन उसका मूड देखकर उससे ये बात जरूर छेड़ूंगा। कल सुबह जल्दी उठना है, अब मुझे सोने दो। आराम से सोजा। रवेश, नेन में क्या बड़ बड़ा रहे हो। सत्या अंटी मेरे सपने में आई। सत्या सपने में आई थी। क्या बोली। बंगा राजू और नागलक्षमी की शादी करा दो। चुपरे, आया बड़ा शादी की बात करने वाला। पानी पी और सोजा। इसके बेटी हां कहेगी तो ये शादी करवा देगा। अभी के अभी धर्ती पर जाओ, इसके बेटी को राजी करो, शादी करा के ऊपर आजा। प्रित्वी लोग स्वर के अगल वगल में ही तो है, सुबह जाकर दुबैर तक लोटा हुआ। अगर तुम नहीं गए ना, तो मैं अपनी जान दे दूँगी। बरने की धंकी, कितनी बर मारेगी। मजाब कर रहा था मेरी हरे भरी। इंदरदेव मेरे चाचा तो है नहीं, पूनम की रात का इंजार करो। उसी दिन अपॉइंट्मेंट मिलेगा। चलो, मैं हूँ ना, बाजा। यम्राद जी को मेरा प्रणा, इस वक्त यहां आने का कष्ट के उठाया। शिवरात्री के दिन शिवलिंग का अभिशेक होगा। पृत्वी पर हर वर्ष शिवरात्री मनाई जाती है, पर इस वर्ष कुछ अशुब होने वाला है। कोई अप्शगुन ना हो इसलिए बंगा राजु की आत्मा को फिर से मृत्यू लोग भेजना होगा। एक दैविक कारी के लिए हम सभी को मिलकर ये कठोर निरने लेना ही होगा। आत्मा को मृत्यू लोग भेजेंगे। किसकी आग्या से। शिव की आग्या से। ओ नमस्षिवाय। फिर तो भेजना ही होगा। बंगा राजो, इंद्रो और यम्राज यहीं आ रहे हैं। अरे, यम बॉस। बड़े दिनों बात देखें। कहां गुंते इतने दिन। नर्क लोग के साथ बिजी थे क्या। तुम तो ऐसे बाते कर रहे हो जैसी ये तुमरे चड़ी बढ़ी हो। स्वामी, इन्ही एक बार पृत्वी लोग पचाने दीजिये न। हां, मैंने ऐसे समझाया था, ये कोई लुनावला खंडाला निये के सैटेडे संडे घूमकर आ जाओ। कोई विशेश कार है। हमारे पोते की जिंदगी का सवाल है, जाने दीजे ना प्रभू। ये होई निशकता, इसको इतनी सी बात समझ में नहीं आ रही। तुम्हारी हर चाला के समस्ता हों, बंगाराजू। अपनी पत्नी की बात सुनो, पत्नी की हर बात मानना तुम्हारा करतव ये है। क्यों भावना की रो में बहरे हो, प्रभू। बंगार राजू निर्णय हो चुका है, नीचे जाओ, विवाह संपन्न करके लोटना उस लोग के कल्यान में ही इस लोग का कल्यान है दन्यवाद प्रभू, चलो हद हो गई, मर के भी चैनी निलगा अच्छा हुआ, जो वो मान गए, अब शादी कराकर ही उपर आना आने की बात मतलब, क्या मतलब? और नहीं तो क्या, मुझे नहीं मालूँ मैं कब तक लोटूँगा लेकिन अगर इश्वत होगी तो मर जाओ तेरी सदपर, ये कातिला ना आसी देखकर कैसा लगता है बताओ कैसा लगता है? जैसे कोई बिजली की तार सुड़ सुरी सी, कुद खुदी सी कर रही है रहे बहुत होगी बहुत होगी, तरे खाना खा़िए तुम्हारी इंचन के कोईला खतम हो रहें कि अच्छे या आपकर की पुड़ी हाना ठंटा हो रहा है अरे इतनी जल्दी में कहां जा रहे हो आजका घर में टिकते ही नहीं हो अरे बंगार राजू जब से तुम्हारी दादी गुजरी है दिन रात तुम्हारी प्रॉपटी की देख्वाल कर रहे ह 네 हिसाब लिखते-लिखते आँखों में छाले पड़ गये पर क्या करें करना पड़ेगा हमारा फसर्ज मैं यह हिसाब देखकर क्या करूंगा आप लोग ही संभालो ना अरे रे रे ऐसा घिसाब मत करो चाहे कयामत क्यों ना आ जाए पर तुम्हें हिसाब देते ही रहेंगे दादी ने कसम जो दिलवाई थी कि इसे आपको इसको कब दिलवाई हिसाब तो देखना पड़ेगा मेरी कसम चाहे कुछ भी हो जाए ठीक है दे दो हिसाब ठीक है आजब पचास एकर में नारियल के बगीचे हैं हर एकर से दो हजार नारियल आते हैं क्या राख पट्टी दे रहा है टोटल नारियल हुए एक एक नारियल की कीमत दो रुपए यानि की कमाई दो लाख तो ये रहे दो लाख रुपए ये एक लाख कीडे मादने की दवाई के लिए यहां कीडे ज्यादा ही बड़े है इतने हैं अब बताओ जिंगे का ताला पचास एकर में फेला है सोचा हर जिंगे से सौ जिंगे पै अगला हिसाब है सो एकर में गन्ने की खेती का उससे जो गुड़ बनता है किलो का पांच रुपए और क्या पीछले साब तो इससे भी आधे रेट में बेचा था अब तेरी प्रेक्टिंग करते हैं तो दूसरा फिश फाम पचास एकर में कुछ मचली यां पचास रुपए इनके कपड़े उतार के मारना चाहिए इनको तो फिश की कमाई हुई दो लाख रुपए और ये खरचा क्या ये आम हम खा सकते हैं लॉस करो होगी क्या बंगा राजु के पर्मिशन की बिना नहीं ले सकते चलो लाओ दो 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 और घर के अंदर जाके खेलो चलो भागो अबीना दो थे तो इस साल का हिसाब क्लियर हो गया हुँँ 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 ये पचास अदर उपे रख पॉकेट मनी के लिए बागी पैसो की मैं अबडी करवा देता हूं ये दोनों आम धोके खा लेना ने ने छुड़ो मैं धोके भीज़वा देता हूं चले लेगा बाप रहे हैं अकाउंट सम्हालना कोई बच्चों का खेलने यह बहुत मेनत मेंती है बहुत आश्ट कर ली सांड बन गया इधर आओ अब्रम्मो दाल में कुछ बाला आए है हूं जरुड़ा हिसाब करना बाकिया इसको अच्छाना क्या हो गया पचास एकर में कितने नारियल वोले तुमने एक लाग कितना जूट बोलोगे वे एक एकड में हजार नारियल होते हैं, हमारे पास सौ एकड है तो हुए एक लाग, एक नारियल का दस रुपया, तो कहां है दस लाग रुपय बताओ, चलो लाओ रोकड़ा, चूप क्यों खड़ा है, जवाब देना, सौ एकड गन्ने की खेती, एक एकड से मिले चालीस टन, ट बड़ी मचली का कितना है, वो बड़ी मचली पचास, और छोटी मचली फ्री में देता है क्या है, और यहां पर यह काम खाने के लिए, तु मेरी परमिशन का नाटक कर रहे हैं, हमने आपका नमक जो खाया है, ऐसे घोटाले फिर कभी नहीं होने चाहिए, अगर कुछ चाहि अबचे है, और पीचे है कुछ सेगी विलावी, अच्छाना मेकाव! इस गाउं को प्रगति की रहा पर ले जाने वाली, हमारी युवा नेता, सरपंच नाग लक्षमी, आज किसानों की समस्यां सुधाएंगी! पाप आज से पहले किसे निकम में सरपंच ने, विकास का कोई काम ही नहीं किया। पारे लगाम दे, लगाम दे, तुझसे पहले मैं सरपंच था, उससे पहले मेरे पापा, उससे पहले मेरे पापा के पापा, तेरी पबलिसिटी हमें ले डूबेगी, तू अपनी बात कर! उन्होंने विकास किया है, मैं और विकास करूँगी! हाँ, चलने दे! कितनी पढ़ाई कि मैंने ताकि अनपढ़ गवारों को भला कर सका वाश अबाश एक दिन पार्लामेंट में जाओगी तुम शायद प्राइम मिनिस्टर बन जाओ ये देख क्या रहे हो तालिया बजाओ हमारी बी चार्ज, एग्रिकल्चर ओफिसर, बेटिनरी डॉक्टर हैं जो आपकी समस्याई सुलजाएंगे क्या बताओं, सारी फसलों को कीड़े लग गए कितने भी दवाई जड़कों कमबक्त मरता ही नहीं अब क्या करूँ एक काम कीजिए मेरे रहते आप जबाब देंगे तो कैसा लगेगा बैट जाईए, मैं हो ना देखे, फसल पर कीड़े लगना हर दिन की आम बात है कीड़े फसल क्यों खाते हैं, पेट भरने के लिए कभी मेरी तरह अपना दिमाग लगाया होता क्या करना होगा अगले चार साल तक खेती बंद कर दो मतलब खेती गई वा, कितनी समझदार है अगाल से आधे कीड़े भूख के मर जाएंगे बचे होई किसी और के खेत में मूँ मारेंगे चार साल बात मज़े से खेती कर लेना सिंपल, हाउस अप्लान किड़ों का तो पता नहीं, पर हम किसान भूख से मर जाएंगे क्या प्लान है नाका लक्ष्मी आँखे खोल दी सबकी, ये सारे किसान तुम्हारे नाम का मंदिर बनाएंगे ये ताली बजाओ नेक्स्ट एवरो मागे ये दोल्न पोधिन दा अन्यवडले ने अटे अधी मी कन्नित तुम्हे डॉक्टर गरू, मी नेंदको, नेनो नन कदा, कूचण, कूचण आव ननी फैमिली इस्चूस अंडी, भारिय बटतिल मध्य गड़ोल साह जाओ ये माटबने अधी मध्य ये मनस पर दोलू ना यो, उक्सर कूच़ो पेटी माटला रंडी एवरितिंग मिल बी सॉल्ट इसे सरपंच क्या हम से दुष्मने निकालने के लिए बनाए है, हे, सब निकलो रहे है, क्या बर्बाद हो जेंगे अब लो रुको सब उठके क्यों जा रहे है, पापा, भाशिन दिना तो बाकी है, अरे मैंने कुछ गलत सला दे दी क्या गाउंवालों को गलत तूने नहीं, गलत तुम मैंने किया है, चलो सब सरपंच ओफिस पहुचो, बहुत काम बाकी है भी, चलो जोड़ना यार, किसी को कदर ही नहीं है वा, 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 सूपब, क्या फाडव अडवाइस दी, तुमने दिल खुष कर दिया हुआ नागलख्ष्मी आज तक मैं तुम्हारा टैलेंट समझ नहीं पाया, मुझे माफ कर देना, प्लिज, क्या बोला, इस देश का तुम अजवल भविश्य हो, कसम से, उस जमाने में यह जी और इस जमाने में तुम, है ना, हा, येकिन हो रहा है, ना, हो रहा है, हो रहा है, नागलक्षमी, तुम इस गाउं की सरपंच नहीं हो, बलकि इस राजी की सरपंच हो, देश की सरपंच हो, युएस की सरपंच हो, वादा करो, तुम बनोगी, वादा करो, प्लीज, वादा करो, मेरे लिए, तुमारे लिए, इस गरीब जनता के लिए, प्लीज, नागलक्षमी प्रणानी हो रहा है फीलिंग इंपोर्टेंट है नाके शब्द क्यों वंगर राजल नाग लक्ष्मी को सपोर्ट कर रहे हो अच्छी बात है उससे शादी कर लू अच्छी जोड़ी है अच्छी जोड़ी जबता हूं जोड़ी जमाता हूँ, क्या है तिया मने, कहा है, कहा है? गुल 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 को डिया हुआ, तम यह जमाना भान करें आप राज़ी बहिया, अपको किछी हमा फोन आ रहा है जा बोलारे है तुछे है? रामु जचा का फोन ए, अकर बात कर लो प्रण कर लो हाई बिटा है ले यहां आप आपा हुड ताइम पर नपहा थो सब्सक्तिर और यहां है pe नो कि एड्ड़ा आप दुछ पान्टा दुछ जाता हुड और इनटी निबाओ में यहां दुछ निइ भाता हुड कि अटा थिक है अ तो सुभर से हॉस्पितल में हुड जाता हुड सूप हो, ओके, आइल सी ओ, ठीक है, बाबाई, चलो रखता हूँ बाई, पापा, एक मिनिट, कुछ बात करनी थी, वाट, आप से मिले कितना अर्सा हो गया है, पापा, कैसे हैं आप, आप, रोस्तों बात करते हैं, हाँ, ठीक है, लेकिन सामने से देख भी अर्सा हो गया, ओ, आपकी तबे तो ठीक है, ना, अवेशा की तरह फिट, और क्या चाहिए, मैं भी ठीक हूँ, कुछ और बात करो ना, पापा, एक्चुली पेशेंस वेट कर रहे हैं, बिटा, मुझे जाना होगा, ओ, हो, सॉरी, सॉरी, लेकिन टाइम पर खाना खाले न, पापा, ठीक है न, क्या है कि अब सीता भी नहीं है न, खयाल रखने के लिए, क्या का, कुछ नहीं, कुछ नहीं, बस अपना खयाल रखना, ठीक है, आज तक मैं यह सब कहता रहा हूं तुम से, और आज तुम यह कह रहे हैं, बस कहने का मन किया, पापा, हाँ, स्वीट, हम, ओके बिटा, बाई बाई डॉक्यूमेंस है, तो मुझे मदद करने ही पड़ेगी, इनके मदद करना मेरा फर्ज है, ओ, मैडम की पंचाया चल रही है, जमीन असली मालिक को ही मिले, यही सरपंच का काम है, मैं आपको दूसरी प्रॉपेटी दिलवा दूँगी, यह भी तो सरपंच की ड्यूटी है, लेकिन इससे तो हम सड़क पे आ जाएंगे, सरपंच साहिपा, मैं आपे भरोसा करके आपके पास आया हूँ, आपको हक मिलेगा, रोट पे फैके गाएने, उसके बाप की प्रॉपटी एस साले, अब भी दिखाता हूँ, अरे, इतनी क्या जल्दी है, मेरी एंट्री बागी है, ओटो, ओटो, क्यों रहे मैडम, किसी और की जमीन किसी और को, कल तो दारिफों के पूल बांद रहा था, आज एचानक काटी क्यों बो रहा है, है ना गिर्गिट कहीं का, मेरे पूर्खों ने इनके पूर्खों को ये जमीन दी है, इस मंदिर से लेकर उस नदी तक फैली हुई 500 एकड़ की जमीन हमारी है, और इसमें से 50 एकड़ हमने इनको दी है, यह बास सर्पंटी को समझाईए, बकवास बहुत हो गई, कोई प्रूफ है, वो भी सुनो मेरी मोटर साइकल ले जाओ, भ्रम्मो से मिलो, लॉकर के तीसरे खाने में जमीन के कागस है, लेख याओ, शाकल क्या देख रहे हो, लेख याओ, जा रहा हूँ, थोड़ा सबर रखो, आता ही होगा तुमारा सुबूत, ये देखो आ गए असली कागसा, अब हो जाए पढ़ सकती हो, फिर भी समझ में आए तो वकील से पढ़ वालो, वंगार आजुन हमें बचा लिया, वरना ये तो हमें बेघर कर देती, हाँ, इसे सर्मंच पना ऐसे, पागल कहीं की, मुझे पागल बोला, आई विल के लियू, औकात मेरे, है, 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 सब रुक जाओ, उल् तुम्हें रोट पर ले आएगी, बंगा राजु, ये क्या कर रहे हो, गरीबों के साथ कभी खिलवार मत करना, ये क्या पागल पन है, ये पोस्ट का रोब, होकट का भाशन, काम नहीं आते, सुनो तो, जाओ यहां से, घर जाओ, आँख और दिमाग खोल कर फैसले करो, बं तुम्हारी गलती की वज़े से रिष्टा बनने से पहले ही टूट जाएगा, कैसे मना होगे उसे, आप देखो, रुख जाओ, नागलक्ष्मी, ज़रा सुनो तो, ये पूरा प्लान हमारी सरपंच जी का था, हमारी ग्रेट सरपंच नागलक्ष्मी, इनकी कोई गलती नहीं बल्कि यहाँ पर गलती मेरी है, मैंने अपने कागस घर पर रखे थे, इनके इस छोटे से नाटक से, हम दोनु की गलतीयां सामने आ गई, न्याए दिलाने का ये तरीका, हमारी सरपंच ही सोच सकती है, ये प्लान कब बनाया, सच मेर, मेरा ही प्लान था, इतनी घरे खोटी मैंने सुनाई, लिकिन इन्होंने मुझे एक शब्द तक नहीं का, साक्षा देवी हैं ये, सोनी का दिल है तुम्हारा नागलक्ष्मी, सच में तुमने मेरा जमीर जगा दिया, अब इन सारे लोगों को उनकी जमीन के दस्तावेस दो, ताकि इनको वो महसूस हो, जो मुझे अब हम सब मिलकर नागलक्ष्मी जी का जय जय कार करेंगे जाहिए जाहिए जाहिए, घर जाहिए, फीपर्स मिल गए ना, जाहिए अब शुरिया, शुरिया अब देखना तेरे फॉलोवर्स कितने बढ़ते हैं बात करने में थोड़ा अकडूसा है, पर दिल का बहुत अच्छा है लाइक हिम, मचली जाल में पस रही है मेडम, मेडम, सरपंच मेडम, इतनी हाथानी सुष्पर, भरोसा मत करना, आपकी उमरी क्या है? आप सरपंच है, कोई छोटी-बोटी हैसी नहीं, आप इतनी पड़ी लिखी है, बहाग्यानी है, आप यहां के राजा जैसी हैं, और वो मामुली प्रजा है मुझे सब पता है, एक नंबर का आवारा है, सबसे बड़ा चिछोड़ा है, पर मैं उसे पसंद करती हूँ अरे हाँ, तुम यहाँ नीचे कैसे आ गई? ऐसे आई, प्रभू! हाँ? बात क्या है? रभू, जरा वहाँ देखिए, उन दोनों को मिलानी की बजाया, उन्हें दूर कर रहे हैं, उन्हें इसी वक्त उपर बुला लीचिए इतने अलप समय में उसे बुलाना असंभव है तो फिर मुझे नीचे बेज दीचिए यह भी असंभव है यह तो उन्हें उपर बुला लीचिए, यह मुझे नीचे बेज दीचिए बस तो ही रास्ते हैं आपके पास दारम संकट में डाल दिया मैं तो क्या इंदरदेव भी ड़ते हैं तुमसे तुम तो वागे कमालो मेरी हरी बरी पेटी, महामरी तुन जाय मंतर का जाब करवा लो कल तुमारे पिता की साथी वर्ष गांठ है जल्दी क्या है पंडित जी, किसी और दिन करवा लेंगे समझ क्यों ने रहे, यह आपके लिए अवश्यक है ठीक है पंडित जी, कल ही कर लेंगे पूचा मैं सारे तयारिया कर लूँगी, सही कहाना दादी काफी दुना से मुझे आपसे बात करनी थी बीटिया नागलक्षमी के लिए मैंने कोवर ढूंडा है रहने दीजे पंडिजी, लड़का मैंने पहले ही देख लिया है बस सही वक्त का इंतजार है कल पूजा के बाद उससे ये बात करूँगा ठीक है, नमस्ते रमेश को सपने में किया उसका वादा याद है मेरे मरने के बाद भी अपनी जबान पर काइम है सुपर्ब चॉइस है, जो हमें चाहिए था वो सारे गुण है इस लड़की में शादी के बाद दुनों एक साथ कैसे लगेंगी? जैसे हम लगते थे देखा, उसका चेहरा पूनम के चांड जैसा खिल रहा है उसका सरल्मन गुलाब की तरह महिपता है सुन्दर्ता और सादगी का अनोखा संगम है ये लड़की बिलकुल तुमारी ही चावी है हाँ, सही कहाँ, ये हमारा सपना है और जरूर पूरा होगा शादी के बाद तो हमारे पूत्ते के भाग खुल जाएंगे जाओ, पूजा खत्मोने से पहले उससे यहां ले आओ हाथो लेकर आता हूँ न बैठो बिटा तेल्स, चलज़, लदी बता तेल्स, आर गया तेल्स, मजीद विया हलो हलो, बंगाराचो हाँ, पद्मा मुझी तुमसे बात करनी थी मिल सकते हो कहाँ हो तुम हमारी नारियल के बगीचे में अचा ठीक अभी आता बंगाराचो हाई, हाई, बोलो क्या बात करनी थी हे, शर्मा क्यों रहे दरसल, हे, क्या हुआ, बोलो ना हुआ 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 है लुआ, फालो ना पॉरहाँ हुए यह लड़ने आयो या डांड या खेलने आयो अख्टो एन वनका पावर डेख जय कोड़ी कोड़ी हुआ हाए एक आले कोड़ हुआ हुआ है यज यंग। झाल बखिल में जुब हुआ है कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो भालाafter हुष और सेन्ग कम लां थार खड़ הुए प्रेश कि संवहीं आर मीभ घare कि सभावें देजे ए हुए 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 है पूजा के बिच विखन आपके पिताजी के लिए बहुत बड़ा संकट लाएगा यह गलत हुआ पूजा में विखन डाल दिया दिमाग नहीं है यह क्या पागलपन है यह बनाओती है पापा ऐसा कुछ नहीं है यह लेके जाओ इसे ले जाओ जाओ कभी माफ ने करूगी समझता क्या है खुद को कि एए चल भाग शार मानी चाहिए तुझे भाग दरसल बात यह कि उसने मेरा अपमान किया इसलिए बंगा राजु ने उससे सबक सिखाया उस दिन का बदला लेने वो आया था सुनो बेटा वो क्या है नागलक्षमे को मेरी फिक्र हो रही थी इसलिए उसने ऐसा किया तू दोस्त है इसलिए तुझे छोड़ दिया परना अज उस मंडप में तेरा सर काट देता बीस लोग मिलकर एक आत्मी को नहीं मार पाए भगा कर लाए भी तो उसी यग्जे के पास पूरे गाउं के सामने तमाशा बना दिया आज अगर मैं वह नहीं होता तो सालों की मेहनत पर पानी फिर जाता उसका मरना क्यों ज़रूरी है पता है नहीं अरे बताना इसी वक्त आर्के लोजिकल डिपार्टमेंट को इंफॉर्म करना होगा अन्बिलीवेबल सर्थ उस ओफिसर ने बिल्कुल सही कहा ये कोई मामूली पत्थर नहीं है ये अद्भुच जमतकारिक मणी है जो सालों से उस मंदिर में छुपा कर रखी हुई है उनकी रक्षा के लिए खास शक्ती काम कर रही है उन मणियों को हासिल करने के लिए उस खास रक्षा कवच को हाट बंगार राजु को मारना होगा उस बंगार राजु का वजूद मिता दो बंगार राजु को मरना ही होगा इस सब में तुमारे पोते की कोई गलती नहीं है इस दुश्मनी की शुरुवात मुझ से हुई थी वज़ा तो तुम जानती ही हूँ तुम अपने आपको दोश मत दो सब किस मत की बात है तुम्हें इस तरह से दुखी देखती हूँ तुम उससे बरदाश नहीं होता उन आत्माओं को और कितना कश्ट सहना पड़ेगा अति शिग्र उनकी आत्मा परमात्मा में विलीन हो जाएगी पूर्ण रूप से उनका अस्थित्व समाप्त हो जाएगा लेकिन उन्हें परम्मोक्ष मिलने से पहले अपने अधूरे कर्मों का हिसाब पूरा करना होगा सुख और दुख दोनों भोगना होगा अभी बहुत सारे बड़े कारे करने हैं इने बस देखते जाओ शोओ अच्छ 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 क्या फालतू दोस्त है तुम लोग एक गेम नहीं जीच सकते हैं कितने दिनों समने पार्टी नहीं की थी आज जब पार्टी के ये तो जम कर पीते हैं फुल नाइट क्या है सच है नागलिश्मीन इसको कान के निच्छ बजाया था विए तुम लोग ये गेम से सन्यांज लें नहीं कि आरे मिरें लिए रख रख रुख को देख तुने नागलश्मीन ऐसा जटका दिया है कि दिन में गर्ड़ गरगर पी चार्सोंई का जटका बोल अरे क्या कर रहा इतना दिल्पे नहीं लेते अच्छे किक मलती है यार अब बोल किस की बारी है वो बिचारा तो परिशानी में पी रहा है उसे रोकना चाहिए था ना गम में पी रहा है बिचारा यह सिर्भारी हो रहा है मेरा अरे भंगा राजु पता सब क्या बोल रहे हैं नागलक्षमी ने तुम्हें सबके सामने थपड मारा। उसे रोकने की बज़ाए बढ़ावा दे रहे हैं तु वही रोग रोग में तुछा कर उसे रोकों में हाथ जोड़ती हूँ इसे के जुर्रात नहीं मुझे टस्ट करने की वो मुझे क्या धपड बारेगी बहुत वो क्या उसका बाप इतने सीरियस की हो गए मैं तो छोटा सा मजाग कर रहा था चलो मैंने गोदभर एकी लिष्ट बना दी है बोलता जा अलदी चार किलो दो किलो कर तीन किलो केसर आजा कर दे शास्त इसकी आग्या नहीं देता शास्त रहा तुम्हारा राशन वाला ऐसा नहीं है मामा समाज में आपकी थूथू हो रही है और आप यहां पर मिंड़ की तरह कूदे जा रहे है शरम नहीं आती आपके जगा मैं उता तो खून खो जाए ना मेरी पुरह है किसने की ए बताना मुझसे तो बोला नहीं जाएगा बता शूरो जाख उसने का अप दिमाग से खाली हो खाली धिमाग बोला और क्या बोला यह को अगा लेकिन आगल क्षमी चब से सरपन्च बनी है करेक बार भी आपसे मिलने आई एक अगा घर कि तो क्यों नहीं बिजी ओगी कोई बीजी विजी नहीं बोल रही थी वह जब से मैं सरपंच बनी हूँ तब से बहुत बीजी रही हूँ काहे की बजी हो गुछ भी इन जोकर्स की मंधली के साथ गुमने का टाइम बल जाता है लेकिन मुझसे मिलने के टाइम पर बड़ी बीजी हो जाती है तुमने जोकर मुझे कहा आपकी बात नहीं कर रहा बल्कि आग लगाने वाले इन जोकरों की मुझे नहीं कहा तू सेलफी ले गली का कुट्टा समझ के तूर भागते मेरी कोई हैस्यत ही नहीं है ऐसा घोर अपमान दिल अंदर से रोने लगता है इसे नहीं करना चाहिए मन करता है के मर जाओ ऐसी बाते क्यों कर रहे हो दो दिन पहले ही आजाएंगे आम लोग चाहो तो नाग लक्षमी को समझाईए दरसल बंगा राजुने उन गुंडों से मेरी वज़े से ही दुश्मनी बोल ली थी बेटा पूजा वाले दिन मंदिर में वो उसी का बदला लेने आये थे उसका इस सबसे कोई लेना देना नहीं वो बेचारा तो मेरी मदद कर रहा था और इस तुमने तो कमाल ही कर दिया सरपन्च जी का स्वागत है इसके क्या ज़र नहीं तुम जो पधारी हो सरपन्च वारों के लिए हूं परिवार के लिए नहीं देख रही हो नेताओं से दो कदम आगी है देख रही है उस दिन मंदिर में दुश्मनी पर लेक्चर दिया था आज ये घर पर आ गई ये लड़की नहीं आफ़त है ये सला उस दिन धपड को याद करके शराप पिये जा रहा था और आज तारीफों के पूल बांद रहा है अगर नागलक्ष में गुरू है तो हमारा भाई गुरू आगे क्या होगा पाइब दूप पाइब दूप पाइब दूप की थी ना उसके लिए थांक यू समझा नहीं कुछ याद है ना उस दिन अंकल की तरफ से गुंडों की धुलाई की थी इसलिए आज बल्ली बन के आई नागलक्ष में अंदर आओ बंगाराज में अंदर जाओ ना इतना प्यार यह पटेगी नहीं न पट्टे नहीं दूँगा चल्ट हाँ हुआ है है इस टाइच्व क्यों गया शॉक लगा क्या शॉक तो उससे लगए अच्छा हुआ दूनों थोड़ा करीब आने लगे हैं आखेर पोता किसका है अरे सुनों कुछ कहना था अरे एक मिनुक रूप कुछ बात पता लड़की हो इसलिए वार्निंग दे रहा हूं वो किसी एक का होगा ये बात तो तुम भूली जाओ बचपन में जब वो गोपियों को घुमा रहा था तब बच्चा समझके लेटको किया ये कनया एक राधा पर टिकने वालों में से नहीं है ये रसीला है अगर कोई धांकी लड़कियों को जासा देना उसके बाएं हाथ का खेल है क्रीज पे वो एक दोर नहीं लेता सीधा चौका बहुत बड़ा खिलाड़ी है तुमें ना कमरे में ले जाके दरवाजे की कुटी बन कर देगा उसके बाद क्या करें का तुम तो जानती है अगर टेड़ी हरकत की तो लेड़ी सिंख हम बन जाओंगी एक पंजा मारा ना सारी आशे के बूल जाएगा ये जो श्टंडा मत होने दिना all the best मेरा आशिरवार लोगी अच्छे रहने दो इतना भी बुट्डा नहीं हूँ अगर लक्ष्मी कहा है हमारा वेजू बावरा हो गया है क्या अदा है इसके नाग लक्ष्मी तु मेरे घर की लक्ष्मी बनेगी हाई बंगा राजू हाई हम काफी अच्छे लग रही हो तो थाइंक इन तुम भी इतनी अच्छे देख सकती हो सच में हैं सकें अज फ्री हो क्या तुम इनके पास क्या काम है ये तो फ्री है तेरी तो ने ने मुझे बहुत काम है ओके मेरे साथ करना चाओगे प्वेष्मी लकाच रूपी चोर पुलिस मतलब मैं पकड़ूं, वो छूपे, वो पकड़े, मैं छूपूं और प्यारे ए ए ए नागलक्षमी, लुका चुपियो और चूर पुलीस न, ये तुम्हें बच्पन में बहुत खेलता था देख रही हो, यहीं चिपका राएगा हीरो ओकी, तो फिर तुम भी हमारे साथ खेलो, हमारे साथ तो नहीं खेलते लुका चुपियो और चूर पुलीस वाला गेम, ये रा फीवरिट है तुम्हें गेम खेलनी है या इन पर लाइन मारनी है ये तीन आउट होगे और तुम भी आउट होगे, ये सबको आउट कर देगा वाला लाल गोपाल हाथ में हाथ दाल दिया हाँ, हम दो ही बचा है सब यहाँ आजाओ जल्दी आजाओ, आजाओ, आजाओ ये, यहाँ आओ क्या हो आरे? तुमने कैसे किया था? ऐसे और मैंने? ऐसे तो डाइन किस पर आया? अरे बंगा राजू, डाइन इस पर आया अहाँ, होई तो, गल्ती से मिस्टेक हो गई न, आजाओ, आजाओ बच्चा फुल फोकस है, तुम उदर फोकस करो लाता हो, तुम कांटिनू करो अकडबकड बंबे बो, असी नब्बे पूरे सो राशन जाओ राशन छुप जाओ यह पूरा मैदान क्लियर कर रहा है फिर अपनी फिल्डिंग लगाएगा अकडबकड बंबे बो, असी नब्बे पूरे सो बंगा राजू, बंगा राजू चुप रहा है बंगा राजू चुप रहा है अकडबकड बंबे बो, असी नब्बे पूरे सो नागलक्ष्मि नागलक्ष्मि ? जाओ नागलक्ष्मि हाने इस तरह यहा हाँ जाओ आपर ऑनदेखक औने को नागलक्ष्मि याप沁म intimat चुपा देखना कहीं बाहर तो नहीं है जाओ देखो ना अरे यही पर है आ रहा है क्या यही आ रहा है दिख रहा है क्या तुम्हें आँ वो बाहर ही है तुम्हाद्र हो तुमने कहा बाहर है मोटू बढ़ा तेज है ओ ओके उस सरफ चिपती हूँ मोटू की तुम आउच आएंसी यहीं पर जाएंसी क्या कर रहे हो रिंगो कुद देखे रहा है वहां जाके देखो आजा ठीक रहे आई त्या उट बंगार राजू यहां बहुत जगा है यहां आकर छुप जाओ जगा कहा है दोनों के लिए काफी जगा है यहां आजाओ छुप जाएंगे नहीं रूड़ पाएंगा कहीं नी यतना डग्मा काचा है अरे डग्मा काने दे मामा यहां पाचा को बंगाराजू पर ले दा अंदस एपोव पुट्ट्टु कांगुलाम दूरम लो जई पिरते रियाक्स्ट नादगे उट्टाथी वत्चम जूसे रममटे रावे यहां बंगा वोक्यमाय आचुवाइप तिरिगी अंद मेन नड़ो मुझो पंची, रहा रहा अंटूंटे, अधादे, अधे इदू, ये मालो चेंजा को, ये लो, कुट में, वाल दी पिस्टू, जाने से पहले दरवाजे की कुंडी लगा दे, श्यस्! तुन्हें न, कमरे में ले जाके दरवाजे की कुंडी बंद कर देगा, उसके बाद क्या करेगा, तुम तो जानती हो, अंदर से दरवाजा बंद करती है, नियत में खूट है इसकी, कोशिश तो करके देखे, नाग लक्षमी क्या है पता चलेगा, मियाउ, क्या करे हो, चपल पहले कमर में हाथ डालेगा, फिर चिम्टी काटेगा, फिर नाग लक्षमी का गुस्सा जॉला मुखी की तरह फटेगा, उसके बाद ये प्यारी बाती है, ये गहरा प्यार शादी के सपने बच्चे बच्चे सब कदम हो जाएगा, सपने किये कराए पर पानी तरशा गया, दबोचले, दबोचले, आने दो उसे, शुक्र, ये सबाग हुमर भर याद रखेगा, हम, नाक लक्षमी, इस करके अतिथी हो तो, और पता है न, अतिथी देवो भवा, मेरी महमान ये गेमा, आज तक इसके बारे में इतना गलत क्यों सूचा, बच्चों के साथ खेलता है, बोला हो और मासू, इस पर तो प्यार आ रहा है मुझे, ज्वाला मखी तो दूर बॉंबी नहीं पूटा, मैरे किये कराय पर पाने फिर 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 बंगा राजो की मौत का हवन है इक कोटेशन्स चेपिन नी तेलिवी प्रादर्शन चको, चेपिन अपनिचरी, उसके मृत्यों का रास्ता सोच लिया है, सही मोर्थ का इंतजार है मुझे सही मोहरत की जरूरत नहीं, बस एक सही मोक्य की जरूरत है मार तूंगा उसे आने वाले चार दिनों के अंदर, उस बंगा राजु की कहानी हमेशा के लिए खा ए, आदी, तुम बंगा राजु को मानने वाले हो तो तुने सब सुन लिया, सब कुछ, जाके उसे बताएगा, हाँ, बिल्कुल बताऊंगा कर दो लुख, क्या झाया, हो लुख, ओुख, नादी, ऴे लिया, इस वुख, आदी, वे पाराणी थे चाले भी, भी, बते ही वे अंदर, वे अचाँ पिताची आदे मैं 25 सालों से एक एक दिन प्रतिशूत की आग में जल रहा हूँ या तो तो उसका शिकार करना या उसे मेरे लिए छोड़ देना ना हमारे पास वक्त है ना ही कलती करने की कोई कुछाई संदी जी आई आई ना दिल पे निलेते हैं नमस्कार अंकल नमस्कार कैसे हैं आप अच्छा हूँ रास्ते में कोई तक्लीप नहीं कोई खास दी ये नए करेक्टर कॉन है ये हमारे ब्रह्मों के संदी हैं कितने वक्ते बाद मिले हैं आओ बहुत है ना अब टाइंग मिला हम जरब बीजी थे जाएगे अंदर बैठिये अधि-आई अंदर चलते हैं तुम इतना घुस्सा में क्यों हुआ है गुस्टा नहीं तो क्या इंसे प्यार से बात करूँ यह क्या पर बाद करता है क्या बार बार इनकी शकल ना देखनी पड़े इसलिए इसलिए इस बहुत पहले ही इस घर में आ अप अंदर चलिए नहीं इसा क्या किया इनों है ये पूछो क्या नहीं किया मेरी हर एक चीज सेने प्रॉब्लम है सुभर देर से उठों पती को नाम से बुलाओं कभी टी-शिर्ट पहन लूँ रात को नाइटी पहनूँ खाना बनाने में देर हो जाए या फिर खाने में नमक ज्यादा गिर जाए जो सही कहा है बुरा माना ये तुम पर होता है कि तुम उसे किस तरह से लेती हो तुम्हारे सास ससुरने भी तुम्हारी हरकतों पर तुम्हें बेटी समझ कर टोका होगा ये सोच कर भी टोका होगा कि इस बात को लेकर तुम्हारे पती से कोई अन बनना हो जाए इन बातों के पीछे साथ बदलिए एक लड़की अपना घर छोड़कर बड़ी उमीद के साथ एक घर में जाती है और वहां आपको अपने माबाब समान समझती है जिस तरह से वह आपके संसार में बस गई है आप भी अपने मन से उसे बीटी का धरजा देए कोई भी इंसान अपनी आदते इतनी जल्दी नहीं बदल सकता ये जैसी है वैसी इसे अपनाने की कुशिश कीजिए आप भी खुश रहेंगे और ये भी सुखी रहेंगे देखे एक बात समझना बहुत जरूरी है अंकल एक उमर के पड़ाव के बाद जब हाथ पर चलना बंद हो जाएंगे न तो आपकी मदद करने के लिए आपके पड़ोसी ये आपके रिष्टेदार नहीं आने वान है बलकि उस वक्त कौन साथ होगा उस वक्त आपकी बहु स साथ होगी और इसके माबाब साथ होंगे और यही सच्चाई है अलग रहने से हल नहीं निकलता सबके साथ रहने में ही सुख है वादा करो खुद से वादा करो पगड़े हुए रिष्टों में फिर से मिठास खोलोगी हाँ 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 यह क्या बिटाव सॉरी पापा क्या रहे इनका मेलोड्रामा अब तक चल रहा है अरे इसलिए बुला अगर शांती से जीना आना है तो शादी के जंजट से दूर रहे इतनी जल्दे तो गिरगिर भी अपना किस सोच में डूबे हो कोई परेशानी है कैसा होता है ना इंसान जिन्दा रहते हुए जीवन का मुल्य नहीं समझ पाता मरने के कुछ नहीं होता है ना अपनों के साथ रह पाया ना अपने पूते को प्यार दे पाया बड़ा मकान तो मनाया लेकिन घर नहीं मना पाया चोटी-चोटी बे-मतलबी बातों पर कितना कलेश मचाते हैं ये लोग जीवन है तब तक प्रेम है मरने के बाद तो बस फोटो में ही रह जाते हैं बंगार राजे को जगडालू समझती थी लेकिन वो रिष्टों को इतना समझता है ये देखकर मन में उसके लिए रिस्पेक्ट बढ़ गई सच का हूं तो मैं भी यही समझती थी अपने बरताफ पर मेहाच शर्मिंदा हो उसने मेरी लाइफ बदल दी तुम दोनों भी धोका कहा गई अंदर राम बनके रिष्टों पर लेक्टर देता है बाहर शाम बनके शादी को फालतू बताता है अरे इंसान है अगर सच में तेरे पापा ने उस गधे को अच्छा लड़का कहा है तो तेरे पापा से बड़ा गधा कोई नहीं है कर ले अधर दा मेरे कैल्कुलेशन के हिसाब से उस दिन वो बंध कमरे में तेरे साब गॉल्डें चांस को छोड़ा के से मारने से पहले सोचूंगी नहीं तो क्यों उसके लिए तुम मेरा रामनम सप्या करेगी सोरी अन्सोरी ठीक एकल उससे मिलो और मिलके उससे ये कहो कि मुझसे मिलने के लिए तुम मेरे आम के बगीचे में आजाओ चुप के से और ये भी कहना कि वहाँ तुम दोनों बिलकुल अकले होंगे बहुरे की तरह उड़ता हो आएगा अगर तुम्हारे साथ उसने कोई गंदी हरकत नहीं की तो ना सिर्फ मैं तुमसे हमेशा के लिए हार माननूंगा बलकि तुम्हारा कन्यादान करके होने वाले दूले के पैर अपने हाथों से धूंगा ठीक है आपके मेरे बीच बैट लगाते है अगर कोई बतम इसी की तो मैं खुद उससे सबक सिखाऊंगी और मैं आपसे आकर माफी माहँगूगी उसी बकत पर उसने जेंटल्मेन के तरह बेहःव किया ना तो आप उससे माफी माँगे उस लोफर आवाला से यहा माँद लूँगा पका ना मेरे हारने का सवाल ही नहीं है पर मांग लूँग लेकिन सुनो ज्यादा ओर एक्टिंग मत करना है वरना उसे शक हो जाएगा ड्रामा कॉम्पेटिशन में बहुत एवाट जीच चकी हूँ देखते जाएए देखते हैं बंगा राजू यह रोज रोज क्यों करंट मारे जा रही अब कौन सा कांट किया थोड़ा पेट्रोल छिड़का है प्यार की चिंगारी नफरत में बदलेगी बस अब बारिश ना जाए मनोस अगर एतराज ना हो तो कल हम आम के बगीचे में मिल सकते हैं आम के बगीचे में? हाँ हाँ ओके कौन कौन जा रहा है? कोई भी नहीं तुम मैं और बस तन हाई मतलब तुम मैं और कुई नहीं आओगे ना? हाँ कल सुभा साड़े नौ बजे शार्प आम के बगीचे में फिक्स ओके ओके प्लैन का मियाब हो रहा है? अरे पापरे बावली होगी ये तो आम के बगीचे में मिल रही है वो भी अकेले में कुचे-कुचे रिखमा पापा मैं आपकी प्राब्लम समझ गया टेंशन मत लीजे मैं हूँ ना मेरा राजा बेटा सूपर डूपर ए बंगा राजू यहां क्या कर रहा है? क्यों नहीं आसकता? तुम भी तो आए हो वो तो हम बोर हो रहे थे तो यहां टनने आ गया? वही वही मैं भी बोर हो रहा था तो खेलने आ गया इधर आओ एक गेम खेलते हैं कौन सा गेम? रानिंग रेस वो कटा पेड़ दिख रहा है जो भी उसे पहले हाथ लगाएगा वो बिनर होगा ओके? बड़ो देना, शुरू करें तो फिर तीन के काउंट पर वान टू थ्री गो बड़ो जिन्ना बंगा राजू जिन्ना, जिन्ना जिन्ना जिनल! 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 यह बंदाए को चालबू है यह अपना ही बच्चा है नंदी बंगार राजू चिनन तो ठीक है न चोड़ तो नहीं आई न ठीकू यह ठीक है इसे कुछ भी नहीं हुआ चिंदा मत करो ठीक है और कितनी दिर तक सोता रहेगा उठाओ ना इसे अरे सोने दो ना विजारे को अबे थक नहीं उठाओ कैसे हो बेटा? हैपी बर्देश एफ रामो आपने मुझे वीश कर लिया आपने मुझे विश कर लिया गिफ्ट भी कुरियर से हाता ही हो हुआ मैं टाइम पे ना लूंगा अवकर से थाइम पे खाना भी खा लूंगा ठीक है पर्फिक जारहो वो, नाइस. वाँ नाइस बद्देसान, क्या? वाइ. संभाल के, क्या रहे, उठ गया, नौकर से कहो, नहाने के लिए पानी गरम करे, दादी गालियां देंगे, अगर तुम्हारे बद्देपत कोई कमी रह गई तो, कितना जूर बोड़ रही है, कब दाली दे इने? चैया दुम्हारे नहांम कमी ईढ़ा कहramaं मेरी का हानी है, कथा है, भ्रमाने क्वार मेरी नहाले क्या सब लववव़ा है, ज़वभल से चपले से Ephंणा है, व्रमाने के。 वाँभर ॰वभर Kinvae बद्भर्वर, क्या मेरीओ करोग बद्युम्हा Child selective skulle बड़ कि चो पर घरफ पर में तो कि अपना में थार, अपना में तो करना में पर शार, भट कि अपना है भार कि अपनानी कहा कि वाटनी हो जा कि अ और सकता है जानवर को नहला रहा है क्या माफ कीजिए घलती होगी मैं नहरा आती हूं पाले डालो देखो तो कितने प्यार से उसका सिर्द हो रही है नहाने के बाद पूजा करने आ जाना पूजा करने लेकिन क्यों मैं कह रही हूं इसलिए ठीक है आरती लो आरती लो यह आज खास तुम्हारे लिए बनाया है खाओ प्रसाद खालो फिर हमें मंदर जाना है अब इसकी आदर डालो देखते हैं हलो हलो बिटा है पापा इडिए टाइम पे खाया टाइम पे सो जाओंगा असली हो गई अब फोन की ड्यूटी हो गई हो तो हॉस्पिटल की ड्यूटी कर लीजिए तैंक्स फो कॉलिंग वेल्कम बिटा बाई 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 पापा से कोई ऐसे बात करता है क्या मैं अपसे मिलना चाहता हूं पापा मुझे आपकी बहुत याद आ रही है बच्पन में ये सारी चिठ्थिया लिखे थी पर मैं उन्हें कभी पोस्ट नहीं कर पाया पता है उनकी और मेरी दुनिया बहुत अलग है अमेरिका जाओंगा तो भी उनके पास मेरी लिए वक्त नहीं होगा और यहां पर वो आएंगे नहीं मुझे वो बहुत प्यार करते हैं पर पता नहीं क्यों जाहिर नहीं करते हैं और जितना वक्त वो मुझे दे रहे हैं न उतना मेरी लिए काफी नहीं है तो मैं उनसे कुछ एक्सपेक्ट ही नहीं करता क्योंकि इससे कुछ फायदा नहीं होगा इस रिष्टे की डोर और अपना दुख चुपाने के लिए हर चीज में खुशी ढूनने की कोशिच करता हूँ पर अंदर से मैं कितना अकिला हूँ ये तो मैं ही जानता हूँ अरे आगई पेटा कैसा रहा फंक्षन बहुत मजा है आओ खाना खालो हाँ अभी एक मिनेट फोन देखो बंगार राजू उठाओ अलो अंकल हाँ बोलो बेटा एक जरूरी बात करनी है क्या हुआ ये बात मैंने अभी तक नागलक्ष्पी को नहीं बताई है सोचा पहले आपसे बात कर लूँ मुझे उससे प्यार हो गया है अगर आपको एतराज ना हो तो मैं उससे शादी करना चाहता हूँ मैं नहीं जानता कि आप मेरे बारे में क्या सूचते हो पर मैं आपसे एक वादा करता हूँ जितनी इज़त मैं अपने माता पिता की और अपनी दादी की करता हूँ उतनी ही इज़त मैं आपकी बेटी की भी करूँगा अपनी बेटी का हाथ मेरे हाथ में दे दीशे मैं थोड़ी देर में तुम्हें फोन करता हूँ अहां ठीक है अंकल कट करो क्या जवाब दूँ बेटा आप इससे अच्छा हम सफ़र मेरे लिए धून पाएंगे क्या हाथ मूँ धोले खाना ठंडा हो रहा है आजा ठीक है तुम दोनों को एक दूसरे से प्यार हो गया मेरी तो समझ में नहीं आता तुम्हारे पापा से बात करता हूँ ठीक हो ना रामू ? यह हमारे बच्चों को एक दूसरे से प्यार हो गया है हाँ यू मिन लव ? हाँ तो फिर सोचना क्या है? शादी करवा दो तोनों की? पंद्रा तारिक का मुहुर्त है शादी की तैयारियां करनी होगी तुम्हें वाट? नेक्स मन्थ फिफ्टींद को? हाँ वो कहते है ना चट मंगनी और पट ब्या जल्दी से टिकेट बुक करवा दो अरे तुम्हारे पापा भी अजीब है शादी के लिए अपॉइंट्मेंट नहीं दी और कहा कि हनीमून के लिए वहाँ भेज देना वो क्या है ना वो पापा बाद में है पहले वो काडियोलोजिस्ट है ओपरेशन्स बहुत इंपॉर्टन्ट होते है शादी का क्या हो जाएगी? हम यूएस जाकर आशिरवाद ले लेंगे ना एक ही बात है ये भी ठीक है ये सही कह रहा है अगर मैं जिन्दा होती तो आज ये शादी बड़ी धूम धाम से करवाती तो अब भी क्या विगड़ा है तुम लेडीज में इंजॉय करो मैं आद्मियों में शामिल हो जाता हूं दोनों मिलकर धमाल मचाएंगे चलो आखिरकार बंगार राजू के शादी से लोग कितने खुश है दूसरी तरफ इनके बेटियां शादी रुकवाने के लिए हर तिकडम लगा रही है इनके बेटियां ये शादी नहीं हो सकती अब वो ब्लेसिंग होता है तो बोला मेरे चलो काम चला लेंगे थेंक यू थेंड आज़िये आजयो अजयो और इने काना भी धूस धूस के खिला ना अपना सारा ब्लैक्मनी इनी भुकड़ों पर लुटाना है ना कही हैं। कहँ़ है। गईंग कही है पब तस्तेर को अरे आओ बेटा कैसे हो मैं ठीक हूं आप कैसी हैं तो कैसे हैं इंविटेशन कार्ड है आप सब को आना है हाँ जरूर आएंगे और भाई सब ठीक हाँ अब सुन हमने दोस्तों के लिए बैचलर पार्टी रखिए और तुझे आना ही पड़ेगा याद रख शादी होने तक त किया देख रहा है आप कुछ बेचैन से हो रहे हैं तो मैं हो गया हूं उसकी शादी की खबर सुनके और आप कुछों की हरकतों पर रीसर्च करते बैठे हैं कब खात्म करेंगे उसे उसकी मदद कर रहा है कोई कोई अंदेखी शक्ती उसके पीछे है ऐसा कुछ नहीं है वह है मौ रहा है आपको विश्वास नहीं हो रहा ना वो आ चुका है बंगार राजू की आत्मा यहीं है अब मिलेगा दिल को सुकून 26 साल से मुझे जिस दिन का इंतजार था आखिर आज वो दिन ना ही कया यह आप क्या रहा है पिताजी सत्य है एक ऐसा सत्य जिस पर किसी को यकीन नहीं हर 24 साल में एक बार शिवरात्री के दिन रुद्रा भी शेक करने के लिए यमलोक से एक आत्मा मृत्य लोक पर आती है उस आत्मा में इंद्र देव की महिमा यमराज का राध्रा और शेव की शक्ति होती है इस बार वो आत्मा कोई और नहीं बल्कि भंगार राजू की आत्म सत्य है मैं साइम साक्षी हूँ अपनी आखों से उस आत्मा को देखाए उस दिन मैं मौत के चंगल से बागल बागल पचा था और तभी मैंने प्रतिज्या की कि उसकी आखों के सामने उसके पूरे कुनवे को भस्म कर दूँगा अगर मैंने अपनी प्रतिज्या पूरी नहीं की तो रुद्राक्ष के साथ प्राण भी त्याग दूँगा देखना चाहोगे उसकी आत्मा को किल जाए हुआड़ सामान भी थामने दूँगा इखन्या उसकीश नğसके के साथ जाण भी 9 तो लिद्ड़रे चाहँ अब क्या करना है पिताजी उसके पोते को मारना है जब वो आत्मा उसके भीतर नहों उसे सिर्फ मारना नहीं है भलके तरपा तरपा के मारना है जा उसे ढूंड निकालो वो आचरा चश्माना नहीं आएगा ये उसका आफर जश्माना नहीं होगा उसके लिए बहाँ उसके तरप टाफ नहीं होगा आगो! अब क्या करें? इसे कैसे मारना है मैं जानता हूँ आगो! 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 कुछ तो घर बढ़े यहां मेरे पोटे को कोई क्यों मानना चाहता है अब अब असे अंतिम युद्ध बचा है ओम नमाशिवाय सत्यमा तुम यहां हमारे साथ चलो तुम चलो मैं आता हूँ जल्दी आना इसको कैसे बताओं कि इसके पोटे को कोई मारना चाहता है खांखांगा बरा जाएगी जाएक काली इसके अंदर जो चेन है वो अभी मंत्रित है इससे उसके तादा की आत्मा उसमें प्रवेश्ट नहीं करेगी जाओ क्या बात है स्वागत करने पूरा गाउं खड़ा है देखो दुलन आ गई जरा हटो बैठो बैठो बेटा तुम क्यों खड़े हो रहे हो कल इसकी मूँ दिखाई की रसम है आप सबको आना होगा जरूर आएंगे हमारे जमारे में शादी के बाद ही दुल्ला दुलन को देख पाता था पूल फैशन दादी तू होगी ये लो बैठा आओ कैसे लादी कैसे लादी हाई आदी हेए कॉम्राजुलेशन्स जरा देखो तो इन बच्पन से ही एक दूसरे के दोस्त है ओ हेए ये क्या है कुछ स्पेशल है क्या मुझे दो बात में खोल लेना इसे अब कूजा में बैठना है चाह कल बंगार राजू के विवा का दिन है हाँ गलात मौत का दिन जल्दी चलो पंदिशी इंतिजात कर रहे है अभी नभी में आशादी बंगाराजू जल्दी से मंदिर पहुँचो हम सब भी वही जा रहे हैं आप इतनी जल्दी जा रहे हैं अरे जल्दी तुम्हें ही थी ना बग पर पहुँच जाना अरे आदी इसे लेकर जल्दी आ जाना देर मत करना आप जाईए वही मिलते हैं जरा सुनो तो मैं मंदिर जा रही हूँ तुमसाँ चलो नहीं मैं इसके साथ ही रहुँआ तुमसाँ चलो हाँ ठीक है चलो तुम्हें मंदिर जागा भाई जैसे हमने प्लैन किया था सब वैसे ही चल रहे है राश को समंदर में फेक दो मेरी बेटी बंगाराजू के प्यार के जाल में फस गई है उससे ऐसी मौत मारूंगा कि देखकर मौत भी काप जाएगी भाई शादी की बाद छेड़ते ही अगर उसे मारा तो लोगों को शक होगा शादी के लिए हां कहतो मंदप में पहुँचने से पहले उसे खत्म कर देंगे और किसी को हम पर शक भी नहीं होगा जब तक बंगाराजू के पोते को नहीं मारेंगे हम आगे कुछ भी नहीं कर पाएंगे तो तुझे मारते हुए वो मंदर तक ले आया तू क्या करेगा उसे उसे अपने हाथों से मारूंगा तो रमीश है यह तो आस्तीन का साम निकला भाई इस बार बच के जाने ना पाए जोग करना है जल्दी करो वो बंगार राजू की आत्मा इस धर्ती पर कप किया चुके पता है तुम्हें जो नरक मेरे परिवार को दिखाया वो नरक मैं उसे भी दिखाऊंगा मुझे चैन तभी मिलेगा जब उसके सामने उसके पोते को मरता हुआ देखूंगा जिस वक्त उसके पोते को मारोगे उसी वक्त उसके दादा की आत्मा भी नष्ट हो जाएगी क्या क्या रही है उसे मार के फिर जीवन से भले ही मोक्ष क्यों न ले लूँ भगवान ने मुझे हर वक्त इसलिए बचाया ताकि एक दिन उसका वद्द कर सको तुम्हारी बेटी का विवाह मेरे बेटे से होगा खाजाना तुम्हारा होगा बतला मेरा होगा मेरे कहने पर आदी बंगा राजु को शिव मंदर लेकर आ रहा है जाओ जाकर बचाओ उसे अदूँ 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 अचिण आफी नचिज यus अजि कश्रूजे। हटीछ कश्रूह यह दित यह अंगोठी अभी मंत्रित है शादी में बंगार राजु को यह पहना देना दादा की आत्मा उसमें प्रवेश नहीं कर पाएगी अपनी बेटी को कहना उसे पहनाने को जिससे हम पर भी कोई शक नहीं करेगा बचाओ उसे घड़े-घड़े तमाश अमांदे कुसकी पदद करो रही आपड़े जची बताड़ी है दोग्टी चेहीं कोगे लो रही रुख जाओ वो उसे मार रहे और तुम कुछ भी नहीं कर रहे क्या इसी नहीं मैंने जिंदगी भर तुमारी पूझा की थी यही दिन देखने के लिए रोज मंदिर आती थी पहले मेरे पती की जान लेकर मुझे मेशारा कर दिया मुझे दुखी करके भी तुमें चेममे लेका इसले अज नहीं पीछे पड़ गए क्या तुम्हें मेरी दुख भरिपुकर सुनाई नहीं दे मर उष्ए मर जाएगा ये चैह चुपा धड़ रहा यह कहसा निया है तुम्हारा तुम्हें कुछ करना होगा उसे बचाना होगा वरना तुसे विश्वास उड़ जाएगा एए ने रोप जाओ अ沁 extensivelyë ज सी बचाना है और याइँ 8M 9 कर्स्थ ऑुब खलडा झाल पुद्धिर, वाणनों उदिले है? पुवे यकटेड़े किड़ों नाउन्हकत देलोस्तुन्दी, ये बंगा राजु, बैटतिकरा रा, रा, बैटतिकरा रा, रे बंगा राजु, दुले है? בהんな… बंगा, राजु, रा? शुडो! नी मन거나 षुण बाल केडना दों शुडो! रे, यें प्रणपरा? जो दू ले, रा? रे, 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 रे! रे, र εδώ, सम्पत, यें प्रणपर राण्नी? मत्तात्नी चुपए-व काधनु... रे, चिन्न पिल्लोड रहा, येंचे येद रहा, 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 का पड़ रहा, का पड़ रहा, वोदिले रहा, चच्चपो थड़ रहा मेरा वेका आ गया, रामू! है, काट के रख दो, आज दादा, बेटा, पोता तीनों मरेंगे रहा फेद खेड़ रहा कर दो हुआ ह juvenile कि अपे guilty ना मनावान उश्ड़शाय उच्पार हुआ ना खोड़का चोलो चोलो बंगार राजुन रहा इक्के को नवनान नी मनावान नी चाम्पपोए ड़। चाम्पबंगारो चाम्पे रहान नी बंगार राजू बोट हुग! हुग मेशे! नफे! हुग! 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 क्या था... भंग! अटाँ की! भंग! क्या राशा भंग! यही ना खोड़कने प्रेंडेरी देपदी सेड़ रहा खोट्टा हो एरक खोट्टी ना खोड़कने खोट्टा हो यही इसले तरी शाथी पर पारखा खोड़कने तको तको मार इडको जार जै वी की हमद्ट इसे कुल मोत अ माइघ कब्सक्राइज करें कि अरुप एंग्गा राजू ये चोट कैसे लगी अरे अंकल हम आप यह खुण यह क्या ने नहीं कुछ नियुआ कुछ ने कुछ नहीं कुछ ना पड़्कर आजो, यह तुक्छा राज नहीं है बहुत हो गया तेना ट्रावा आप आप करके मेरे नियुक्त चोल गच्छतर रहा मेंनो संपैसान एएंग पर्षज अपर आप आप पर आप आप अपर अपर आप मेरे बेटे को मारने की सांजिस्की तूने तनक देल सते बाद पारत उंदूना झिलो भांगा राजु यह आगि आप सब्षया को खनार में बिल्कुल थीक हो कि झिलो नप में मे गाम और सो यह पाप है यह पाप किया रख कर३र बंगा राजु पांप का यह हल कैसे हुआ मैं ठीक हूँ, आप टेंशन मतलो, हाँ, I'm okay, वैसे आप अचानक, हाँ, मेरी बाउ है ना, इसने मुझे फोन करके मेरी जिम्मेदारी का ऐसाज जलाया, पहली फ्राइट पकड़के मैं यहाँ आगया, are you alright, everything okay, मैं बिल्कुल ठीक, हाँ, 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 दादी मा, क्या यह सच में आप ही है, आप मुझे ऐसे कैसे छोड़ कर चली गहीं, पताएं कितना रोया था मैं, फिर से मत चले जाना, यहाँ मेरे साथ ही रही है, पिटा, कौन कहां रहेगा, उसका फैसला इनके हाथ में है, जो इस संसार में आया है, उसे जाना भी होगा, पापा, बोलो, लाइफ में फर्स ताइम आपको इतने करीब से समझा, दिल से देखा आपको, एक अलगी हिम्मत पैदा हो गई है मुझ में, अब यही हिम्मत तुम्हें अपने बेटे में पैदा करनी होगी, बच्पन में तो तु इसे छोड़ के चला गया, लेकिन अब इसे छोड़ कर कभी मच जाना, हमारे जाने का वक्त हो चुका है, अब आज के बाद, ना हम तुम्हें देख पाएंगे, ना तुम हमें देख पाओगे, तुम सब अपना खयाल रखना, हमारी प्रता बनाए रखना, जैसे मैंने इस गाउं और इस मंदिल की सुरक्षा किये, वैसे ही मेरे जाने के बाद, मेरा पोता बंगा राजू, इस गाउं का दायत्व में भाएगा, लोगों की खुशियों का खयाल रखेगा, जिस प्यार से लोग इस बंगा राजू को याद करते हैं, वादा करो वही इससे तुम भी कमाऊगे, रिष्टे हमें शाजब दुल से निपारते हैं, ऐसे रिष्टे जिन्दा मरके भी रह जाते हैं, क्ता हुआ हैं, जिसस प्डाइब दूआ हैं, आज़ाँ? हुआ हाँ, यह वहाँ हुआ है, वहाँ हैं, वहाँ हैं, कि अजई हम अभाई कि अजय हम जए अजय हम रहा हरा चूल जए जए जड़को अजय हम लोग्टप हम अजय हम ऐना बना चूल जए खूने को फिर आग ठाही है को अलगी कशक्वाम है झाल झाल